हेलो एवरीवन, जय हिंद, वंदे मातरम। फ्रेंड्स, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं CURRENT AFFAIRS 2022 की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उनके बारे में, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम करंट अफेयर कवर करेंगे जनवरी से लेकर अक्टूबर तक 2022 की, और इस दो तीन वीडियोज़ में हम इसको कंप्लीट करेंगे। यानी आपके पीईटी के एग्ज़ाम से पहले हम कोशिश करेंगे कि ये कंप्लीट हो जाए और एग्ज़ाम के लिए जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पर हम कवर कर पाएँ। चलिए तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे प्रमुख नियुक्तियाँ, यानी इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट्स, जो हाल ही में प्रमुख नियुक्तियाँ हुई हैं भारत सरकार में विभिन्न पदों पर, उनके बारे में देखेंगे। एग्जाम में यहाँ से एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले पंद्रहवें राष्ट्रपति, पंद्रहवें राष्ट्रपति के बारे में ध्यान रखिएगा। पंद्रहवीं राष्ट्रपति हमारे देश की जो बनी है उनका नाम है द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी के मुर्मू, द्रौपदी मुर्मू के बारे में आपको कुछ बातें याद रखनी है, जैसे द्रौपदी मुर्मू संथाल जनजाति से आती हैं। कौन सी जनजाति? संथाल। ये सब आप लिखते चलिएगा, ध्यान रखिएगा, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, लेकिन आप लिखते चलें तो ज़्यादा अच्छा है। कौन सी जनजाति से संबंध रखती हैं? संथाल जनजाति से। दूसरी बात है, ये ओडिशा की रहने वाली हैं। कहाँ की रहने वाली हैं? ओडिशा की रहने वाली हैं। और अगली इंपॉर्टेंट बात यह है कि राष्ट्रपति बनने से पूर्व ये झारखंड राज्य की गवर्नर थी। ठीक है, झारखंड की गवर्नर, झारखंड की गवर्नर थी। ये बात इंपॉर्टेंट है। जैसे रामनाथ कोविंद राष्ट्रपति बनने से पहले बिहार के गवर्नर थे, ठीक है, उसी तरह से द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनने से पहले झारखंड की गवर्नर थी। उड़ीसा राज्य से आती हैं, उड़ीसा में इनका जन्म हुआ था और संथाल जनजाति से संबंधित हैं। कौन सी जनजाति? संथाल जनजाति। एक चीज़ और याद रखिए यहीं से, संथाल जनजाति के बारे में आपको एक इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है। आपसे पूछा जाए आधुनिक भारत के इतिहास की अगर बात करें तो संथाल विद्रोह, संथाल विद्रोह हुआ था। संथाल विद्रोह कब हुआ आपसे पूछा जाएगा तो ध्यान रखिएगा, संथाल विद्रोह 1856 में हुआ था। संथाल विद्रोह 1856 में हुआ था। ये बातें और भी इंपॉर्टेंट हैं, इनको आपको साथ में याद रखना है। राष्ट्रपति का निर्वाचन हुआ तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति का आपसे चुनाव पूछा जा सकता है तो ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति का चुनाव यानी राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद चौवन में है। ठीक है, राष्ट्रपति के निर्वाचन का प्रावधान कहाँ है? अनुच्छेद चौवन में। इस बात को भी आप याद रखना क्योंकि इस बार चुनाव हुए हैं तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अनुच्छेद 60 में राष्ट्रपति की शपथ का प्रावधान है और अनुच्छेद 61 में राष्ट्रपति पर महाभियोग लगता है, इस बात का उल्लेख है। राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद 61, शपथ राष्ट्रपति की अनुच्छेद 60 और राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद चौवन और राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियां कहाँ पर हैं? अनुच्छेद बहत्तर में, अनुच्छेद 72 में। राष्ट्रपति की वीटो शक्ति अगर आपसे पूछ दे कहाँ पर है तो राष्ट्रपति की वीटो शक्ति का उल्लेख अनुच्छेद 111 में मिलता है, अनुच्छेद 111 ट्रिपल वन, ठीक है, अनुच्छेद 111 में, अनुच्छेद 111, ठीक है, अनुच्छेद 111। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं राष्ट्रपति के बारे में जो आपको याद रखनी है, यहाँ हम डिटेल में चर्चा नहीं करेंगे। अगला, चौदहवें उपराष्ट्रपति बने हैं जगदीप धनखड़, और ये उपराष्ट्रपति बनने से पहले, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है, पश्चिम बंगाल के गवर्नर थे। कहाँ के गवर्नर थे? पश्चिम बंगाल के गवर्नर थे जगदीप धनखड़, और ये हमारे चौदहवें उपराष्ट्रपति बने हैं। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति भी होता है और उपराष्ट्रपति को सैलरी राज्यसभा का सभापति होने के लिए मिलती है, उपराष्ट्रपति के लिए नहीं, ठीक है। उपराष्ट्रपति के बारे में आपको ये बात याद रखनी है। अगली बात, सत्रहवें लोकसभा अध्यक्ष, हालांकि ये 2019 में ही बन गए थे, ओम बिरला। ओम बिरला के बारे में आपको बात याद रखनी है कि ओम बिरला राजस्थान के कोटा से सांसद हैं। राजस्थान की कौन सी सीट से सांसद हैं? कोटा। कोटा के बारे में आप अच्छे से जानते हैं, ये कोटा से चुनकर आते हैं, कोटा से सांसद हैं। उनचासवें मुख्य न्यायाधीश आपसे पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है, यू यू ललित। इनका पूरा नाम है उदय उमेश ललित। क्या नाम है? उदय उमेश ललित, ठीक है, उदय उमेश ललित पूरा नाम है। उनचासवें, ये ध्यान रखिएगा, ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। उनचासवें हैं, फोर्टी नाइन्थ, ठीक है, उनचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं यू यू ललित। इसके बाद मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन तब भी आपको याद रखना है, क्योंकि उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, राज्यों की विधानसभा, इन सब के चुनाव कराने का काम भारतीय चुनाव आयोग का होता है, ठीक है। और भारतीय चुनाव आयोग का जो उल्लेख है वो अनुच्छेद 324 में है। तो चुनाव आयोग का उल्लेख कहाँ है? अनुच्छेद 324 से लेकर तीन सौ उनतीस तक। चुनाव आयोग के कार्य, शक्तियाँ, चुनाव आयोग के बारे में सारी बातें कहाँ दी हैं? 324 से लेकर तीन सौ उनतीस तक। और इस समय मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो वह है राजीव कुमार। अगला, अभी हाल ही में नए महान्यायवादी बने हैं। अभी महान्यायवादी थे के के वेणुगोपाल। के के वेणुगोपाल के स्थान पर अब महान्यायवादी कौन बने हैं? इस चीज़ को आपको याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए आर वेंकट रमणी, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए इस पर, इस बार के लिए महान्यायवादी, ठीक, आर वेंकट रमणी। पहले कौन थे? तो ये भी ध्यान रखना है आपको, इनसे पहले थे के के वेणुगोपाल, और के के वेणुगोपाल से भी पहले थे मुकुल रोहतगी, ठीक है। के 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 वेणुगोपाल के बाद फिर से बनाया जा रहा था मुकुल रोहतगी को, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। अब किसको बनाया गया है? आर वेंकट रमणी को, ये भी आप याद रखें। इसके बाद आता है सी ए जी, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और, महान्यायवादी के बारे में भी आपसे पूछे तो ध्यान रखते चलिए, महान्यायवादी का उल्लेख आर्टिकल छिहत्तर में आता है, आर्टिकल 76। आपसे अगर सवाल पूछे निम्नलिखित में से कौन ऐसा है जो संसद के दोनों सदनों में प्रक्रियाओं में भाग ले सकता है, वहाँ बोल सकता है, ठीक है, लेकिन मतदान नहीं कर सकता। संसद में बैठक में हिस्सा ले सकता है, वहाँ बोल भी सकता है, लेकिन वो मतदान में हिस्सा नहीं ले सकता, वो महान्यायवादी ही है। कौन है? महान्यायवादी, आर्टिकल 76, और ये भारत सरकार का सर्वोच्च विधिक अधिकारी होता है। महान्यायवादी के बारे में आपको ये बात याद रखनी है। और महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, ठीक है। राष्ट्रपति, इसका कोई कार्यकाल निश्चित नहीं होता, इसको जब चाहे तब हटाया जा सकता है, ठीक है।
अगला है सीएजी। तो सीएजी है इस समय जीसी मुर्मू, और जीसी मुर्मू सीएजी बनने से पहले जम्मू कश्मीर जब यूनियन टेरिटरी बना था, केंद्र शासित प्रदेश बना था, तो वहाँ के उपराज्यपाल बनाए गए थे। क्या बनाए गए थे? उपराज्यपाल बनाए गए थे कुछ समय के लिए, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। जे एंड के के उपराज्यपाल बनाए गए थे जीसी मुर्मू, वर्तमान में सीएजी हैं। वर्तमान में कौन है? सीएजी, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल। और इनके बारे में भी आप याद रखिए, सीएजी के बारे में, सीएजी के बारे में याद रखिएगा कि सीएजी का उल्लेख आर्टिकल अनुच्छेद 148 में है। सीएजी का उल्लेख कहाँ है? 148। लिखते जाइएगा ये सब, 148 से एक सौ इक्यावन सीएजी के कार्य और शक्तियाँ कहाँ दी हुई हैं? 148 से एक सौ इक्यावन में, ठीक है। चलिए इसके बाद नीति आयोग के उपाध्यक्ष और नीति आयोग के सीईओ, ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए इन पर। ये दोनों, एक ये और एक ये, दोनों इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अभी ये दोनों नए बने हैं, ठीक है, दोनों, दोनों लोग नए बने हैं। यानी नीति आयोग के उपाध्यक्ष बने हैं सुमन के बेरी, और ये तीसरे नंबर के उपाध्यक्ष हैं। इनसे पहले दो उपाध्यक्ष और बन चुके हैं, उनके नाम मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। सबसे पहले जो नीति आयोग के उपाध्यक्ष थे, ठीक, उनका नाम था अरविंद पनगड़िया। क्या नाम था? अरविंद पनगड़िया। और जो सेकंड थे उनका नाम था राजीव कुमार, जो अब नहीं, अब पद पे नहीं है। अब किसे बनाया गया है? तो सुमन के बेरी को बनाया गया है। ये तीसरे उपाध्यक्ष हैं, नीति आयोग के तीसरे उपाध्यक्ष। और नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक। नीति आयोग का अध्यक्ष अगर आपसे पूछा है, देखिए गलती मत करना, कभी उसने पूछा कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है और ऑप्शन में सुमन के बेरी दिया है, आप लगा दोगे गलत हो जाएगा, क्योंकि नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होगा, ये फिक्स है, ठीक है। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री, पदेन अध्यक्ष होता है। जो प्रधानमंत्री के पद पर होगा वो व्यक्ति नीति आयोग का अध्यक्ष बनेगा, ठीक है। और उपाध्यक्ष कौन है? सुमन के बेरी। और इसके सीईओ हैं परमेश्वरन अय्यर, ठीक, परमेश्वरन अय्यर। और इससे पहले सीईओ थे अमिताभ कांत। अब राज्यसभा के उपसभापति की बात करें तो ये भी ये पुराना क्वेश्चन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान रखना। तो राज्यसभा के उपसभापति की अगर बात आएगी तो राज्यसभा के उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण। ये पहले भी थे, इस बार भी कौन बने हैं? हरिवंश नारायण ही बने हैं, ठीक है। और राज्यसभा के सभापति कौन है? तो जो उपराष्ट्रपति बने हैं, जगदीप धनखड़, ठीक है। इसके बाद ये क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये राज्यसभा के महासचिव और लोकसभा के महासचिव, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। तो राज्यसभा के जो महासचिव हैं वो कौन है? प्रमोद चंद्र मोदी, यानी पीसी मोदी। ये इस तरह से एग्जाम में आएगा, इस तरह लिखा हुआ आ सकता है, पीसी मोदी, ठीक, पीसी मोदी राज्यसभा के महासचिव हैं। और लोकसभा के महासचिव हैं उत्पल कुमार सिंह। क्या नाम है? उत्पल कुमार सिंह। यहाँ पे लिख लीजिएगा उत्पल कुमार सिंह। उत्पल कुमार सिंह ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। उत-, उत्पल कुमार सिंह इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उत्पल कुमार सिंह लोकसभा के महासचिव तो हैं ही, इसके साथ साथ इन्हें संसद टीवी का, संसद टीवी चैनल है, ठीक है, संसद टीवी का इनको सीईओ बनाया गया है, ठीक है, हाल ही में बनाया गया। संसद टीवी अभी हाल ही में बना हुआ चैनल है, लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को एक करके बनाया गया है, संसद टीवी हो गया। अब राज्यसभा टीवी लोकसभा टीवी अलग से नहीं है, संसद टीवी नाम से चैनल है। इसका पहला सीईओ बनाया गया था रवि कपूर को। अब रवि कपूर हट गए हैं तो उनके स्थान पर अब बना दिया गया है किसको, उत्पल कुमार सिंह को, ठीक है। और ये लोकसभा के महासचिव भी हैं, इसको आपको याद रखना। अगला है मुख्य आर्थिक सलाहकार, ठीक है, मुख्य आर्थिक सलाहकार। तो भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है ये भी आपसे पूछ सकता है, तो आपको ध्यान रखना है वी अनंत नागेश्वरन। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह, ये बहुत समय से न्यूज़ में है, एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल, क्या नाम है, अजीत डोभाल, ठीक है, अजीत डोभाल राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, ठीक है। अभी हाल ही में विक्रम मिस्री को बनाया गया है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का डिप्टी, जिसको कहते हैं डिप्टी एनएसए, क्या बनाया गया है, डिप्टी एनएसए बनाया गया है विक्रम मिस्री को, ठीक है, ये यानी उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, ठीक। अगला है भारतीय रेलवे बोर्ड अध्यक्ष कौन है, तो आप ध्यान रखिएगा इनका नाम है विनय कुमार त्रिपाठी, क्या नाम है, विनय कुमार त्रिपाठी, ठीक, वी के त्रिपाठी करके भी आ सकता है, तो ध्यान रखना है विनय कुमार त्रिपाठी। अगला यूपीएससी के अध्यक्ष हैं मनोज सोनी, यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है, मनोज सोनी। और इसके बारे में आपको याद रखनी है यूपीएससी के बारे में, यूपीएससी का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद, यूपीएससी का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 315 में है, इसमें 315, इसको आपको याद रखना है। इसके अलावा एसएससी के अध्यक्ष उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान रखिएगा इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन नाम याद रखिए, इनका नाम है एस किशोर, एसएससी के अध्यक्ष बनाए गए हैं एस किशोर। अब ये दो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों, इसरो के अध्यक्ष और डीआरडीओ के अध्यक्ष आपसे पूछ सकता है क्योंकि दोनों ही नए हैं, ठीक है। तो इसरो के अध्यक्ष बनाए गए हैं एस सोमनाथ और डीआरडीओ के अध्यक्ष बनाए गए हैं समीर वी कामत। अब ध्यान रखिएगा इनसे पहले कौन थे, जैसे इसरो के अध्यक्ष कौन थे, ए सिवन, इसरो के अध्यक्ष कौन थे, ए सिवन, के सिवन, ठीक है, इसरो के अध्यक्ष के सिवन थे पहले, ठीक है, इनसे पहले एस सोमनाथ से पहले, एस सोमनाथ अब हैं। और डीआरडीओ के अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी, कौन, जी सतीश रेड्डी थे, अब नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब अध्यक्ष कौन है डीआरडीओ के, समीर वी कामत, और इसरो के अध्यक्ष कौन है, एस सोमनाथ, ठीक, दोनों बातें याद रखिएगा। अगला है यूजीसी के अध्यक्ष, इतने इंपॉर्टेंट नहीं लेकिन देख लीजिए यहाँ पर कुछ अपॉइंटमेंट है। एम जगदीश कुमार, एनसीईआरटी के अध्यक्ष हैं दिनेश प्रसाद सकलानी, क्या नाम है, दिनेश प्रसाद सकलानी। अब देखिए अब इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट क्या होगा? देखिए सीबीएसई अध्यक्ष की बात करें, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सीबीएसई अध्यक्ष निधि छिब्बर। देखिए जहाँ जहाँ अपॉइंटमेंट महिलाओं के होंगे बड़े पदों पर, वो क्वेश्चन अपने आप इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जैसे सीबीएसई की अध्यक्ष बनाई गई हैं कौन? निधि छिब्बर। और ध्यान रखिएगा, अध्यक्ष पद के लिए हम हमेशा शब्द इस्तेमाल करेंगे अंग्रेजी में चेयरपर्सन, चेयरमैन नहीं, क्योंकि वहाँ पर महिला भी हो सकती है। तो चेयरपर्सन शब्द यूज़ करना ज़्यादा सही होता है, क्योंकि ये जेंडर इक्वलिटी को बढ़ावा देता है, यानी लैंगिक समानता की बात करता है। तो आप कहीं भी अगर शब्द इस्तेमाल करें अध्यक्ष के लिए तो चेयरपर्सन इस्तेमाल करें ज़्यादा बढ़िया। जैसे हम बीसलपुर में कहें चेयरमैन का चुनाव, तो चेयरमैन नहीं, हम उसे चेयरपर्सन कहें, क्या पता महिला बने, तो महिला बनेगी, चेयरमैन थोड़ी होगी, चेयर वुमन होगी, इसलिए चेयरपर्सन शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, सीबीएसई की अध्यक्ष कैसे बनाया गया? निधि छिब्बर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, महिला है इसीलिए। ठीक है, नए सीडीएस कौन बने हैं? ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि अभी तक यही बहस चल रही थी कौन बनेगा कौन बनेगा। जनरल बिपिन रावत की जब से मृत्यु हुई थी उसके बाद से ये पद खाली था। ठीक है, तो अब बनाया गया है नया सीडीएस हमारे देश का, lieutenant general retired Anil Chauhan. नाम है अनिल चौहान, लेफ्टिनेंट जनरल थे, रिटायर्ड हैं। ठीक है, इनको बनाया गया है अनिल चौहान को नया सीडीएस हमारे देश का। और ये उत्तराखंड के रहने वाले हैं। कहाँ के? उत्तराखंड के। जनरल बिपिन रावत भी कहाँ के रहने वाले थे? उत्तराखंड के। अगला है आर्मी चीफ। अगला है आर्मी चीफ। आर्मी चीफ कौन है? जनरल मनोज पांडे। किसको बनाया गया है? जनरल मनोज पांडे हमारे आर्मी चीफ है। तीनों याद रखिएगा, army chief, air force chief, navy chief. ठीक है, और इस बार के लिए जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ध्यान रखिएगा, वो एयरफोर्स चीफ, इस पर मैं इंपॉर्टेंट लगा दे रहा हूँ। एयरफोर्स चीफ आपको ध्यान रखने हैं Vivek Ram Chaudhari. We are Chaudhary लिखकर भी आ सकता है एग्जाम में। क्या लिखकर आ सकता है? वी आर चौधरी. ठीक है, वी आर चौधरी, विवेक राम चौधरी. ठीक, तो ध्यान रखिए। और नेवी चीफ है आर हरि कुमार। आर हरि कुमार भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आर हरि कुमार ने अभी हाल ही में, ये सवाल भी इंपॉर्टेंट है, इन्होंने हाल ही में अभी दो आईएनएस लॉन्च किए हैं। एक है आईएनएस निपुण और एक है आईएनएस निस्तार। आईएनएस निपुण और आईएनएस निस्तार, ये आपको याद रखना है, निस्तार। ठीक है, निस्तार और निपुण दो आईएनएस लॉन्च किए हैं। ये हमारे एडमिरल हैं, नौसेना प्रमुख हैं आर हरि कुमार। तो कौन कौन हो गए? आर्मी जनरल मनोज पांडे, दूसरा वायुसेना के विवेक राम चौधरी, और उसके बाद हमारी जल सेना के यानी नौसेना के कौन हो गए? ये हो गए आर हरि कुमार। ये इसलिए और इम्पोर्टेंट है क्योंकि अभी हाल ही में नौसेना ने अपना फ्लैग चेंज किया है, आपको पता है। ठीक है, शिवाजी को सम्मान देते हुए उन्होंने वहाँ से जो अंग्रेजों का जो निशान हुआ करता था, ठीक है, उसको हटाया है और उसकी जगह पर शिवाजी की जो मुहर हुआ करती थी उसको वहाँ पर लगाया है। ठीक है, चलिए, भारतीय नेवी का पिता माना जाता है किसको? शिवाजी को। ये भारत सरकार का भी कहना है, इसीलिए उनको सम्मान देते हुए शिवाजी को सम्मान दिया है और झंडे को बदला है। तो नौसेना का झंडा बदला गया, इसलिए नौसेना इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में है। ठीक, चलिए अगला है नासा के अध्यक्ष। नासा के अध्यक्ष हैं बिल नेल्सन। और अब देखिए ये दो क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट आए, यहाँ पर लगाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट उनतीस तीस, मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाइए, ठीक है। सेबी अध्यक्ष की बात करेगा आपसे कि सेबी के अध्यक्ष और एनएचएआई के अध्यक्ष दोनों इसलिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि दोनों महिलाएं हैं। अभी देखिए सीबीएसई की अध्यक्ष कौन थी? निधि छिब्बर, महिला है, इंपॉर्टेंट है। सेबी की अध्यक्षा भी बनी है माधुरी पुरी बुच, क्या नाम है? माधुरी पुरी बुच। और एनएचएआई की अध्यक्षा बनी है अलका उपाध्याय। यानी चेयरपर्सन अगर बात करें तो सीबीएसई पूछेगा तब भी महिला निधि छिब्बर आपसे, इसके बाद सेबी का पूछेगा तब भी महिला माधुरी पुरी बुच, आपसे एनएचएआई का पूछेगा तब भी महिला अलका उपाध्याय। ठीक, तीन इंपॉर्टेंट पद हैं। इसके अलावा राष्ट्रपति भी महिला है, ठीक, द्रौपदी मुर्मू। ये कुछ इंपॉर्टेंट पद हैं जो महिलाओं के हैं, वो आपको ध्यान ही रखने हैं, ठीक है, क्योंकि महिला सशक्तिकरण की बात देश में काफ़ी ज़्यादा चल रही है, तो महिलाएं अगर मुख्य पदों पर हैं, प्रमुख पदों पर हैं, तो आपसे ज़रूर पूछा जाएगा, ठीक है, तो इस पर ध्यान दें। अगला, संसद टीवी के सीईओ कौन बने हैं? तो देखिए मैंने आपको पहले भी ऊपर बताया था, पहले सीईओ तो थे रवि कपूर, लेकिन वर्तमान में कौन है? उत्पल कुमार सिंह। कौन है? उत्पल कुमार सिंह, ठीक है, वर्तमान में कौन है? उत्पल कुमार सिंह, उत्पल कुमार सिंह वर्तमान में कौन है? उत्पल कुमार सिंह, ये रहे। एम्स के निदेशक की बात करें तो वो है डॉक्टर एम श्रीनिवास। एम्स के निदेशक कौन है? Doctor M Srinivas. और आईसीएमआर के जो उपाध्यक्ष हैं, आईसीएमआर के जो, सॉरी, आईसीएमआर के जो महानिदेशक हैं वो कौन है? डॉक्टर राजीव बहल। कौन है? डॉक्टर राजीव बहल। आईसीएमआर का मतलब है Indian Council of Medical Research, ठीक है, मेडिकल के फील्ड की सबसे बड़ी संस्था भारत के अंदर है ICMR, Indian Council of Medical Research, और इसका महानिदेशक बनाया गया है राजीव बहल को। और एम्स का किसे बनाया गया है ये आपको ध्यान रखना है, एम्स का बनाया गया है एम श्रीनिवास को, डॉक्टर एम श्रीनिवास, ठीक। इसके अलावा कुछ और हम देख लेते हैं, जैसे राज्य और उनमें मुख्यमंत्री, तो कुछ इंपॉर्टेंट है ना वो आपको याद रखने हैं। जैसे त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा के बारे में, त्रिपुरा के सीएम इस समय है माणिक शाह, अभी फरवरी में बनाया गया था इनको, ठीक, फरवरी में। पंजाब के भगवंत मान, अरुणाचल के पेमा खांडू, गोवा के प्रमोद सावंत, हिमाचल के जयराम ठाकुर, कर्नाटक के बसवराज बोम्मई, मणिपुर के एन वीरेंद्र सिंह, मेघालय के कोनराड संगमा, मिजोरम के जोराम थंगमा, नागालैंड के नेफियो रियो, पुदुचेरी के एन रंगास्वामी और सिक्किम के प्रेम सिंह तमांग। ये आपको याद रखने हैं। अब इसमें कौन से आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखने हैं वो देखिए, त्रिपुरा के याद रखिएगा, अभी मई में बने 2022 में, इसलिए। दूसरा भगवंत मान आपको याद रखने हैं, पंजाब के कॉमेडियन थे, मशहूर हैं, मशहूर कॉमेडियन हैं, और अभी ये पंजाब के मुख्यमंत्री बने। इन्होंने आम आदमी पार्टी ज्वाइन की थी और उसके बाद राजनीति के फील्ड में उतरे, सांसद बने, अब अभी इस समय वर्तमान में पंजाब के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। इंटरनेशनल लीडर्स भी हैं कई कॉमेडियंस, जैसे जेलेंस्की, आपने व्लादिमीर जेलेंस्की का नाम सुना होगा, यूक्रेन के प्रधान, यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं, वो भी पहले कॉमेडियन हुआ करते थे, ठीक है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के पेमा खांडू, ये आपको याद रखने हैं, ठीक। गोवा के प्रमोद सावंत भी इंपॉर्टेंट है, कर्नाटक के बसवराज बोम्मई मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए क्योंकि कर्नाटक काफ़ी न्यूज में रहा अभी हिजाब वगैरह के चक्कर में, स्कूलों में हिजाब पर बैन इत्यादि, तो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में केस चलते रहे, तो बसवराज बोम्मई भी इंपॉर्टेंट है। मणिपुर के एन वीरेंद्र सिंह, मेघालय के कोनराड संगमा, मिजोरम के जो जोराम थंगमा, ठीक, इसके अलावा नागालैंड के नेफियो रियो और पुदुचेरी के मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए रंगा स्वामी और सिक्किम के प्रेम सिंह तमांग। सिक्किम भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिक्किम में भी कई योजनाएं चली हैं, ठीक है, जैसे अम्मा बहिनी योजना, वो कहाँ चली है? यहीं चली सिक्किम में, ठीक है। ये हम आगे जिक्र करेंगे जब इनको पढ़ेंगे योजनाओं को। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मैंने एक चित्र बना रखा है, डायग्राम बना रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक। यहाँ पे हमने सारे नॉर्थ ईस्ट के जितने भी मुख्यमंत्री हैं उनके नाम लिख रखे हैं स्टेट वाइज, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको देख लीजिए, ये इस तरह से मैंने एक मैप बनाया था, ये नॉर्थ ईस्ट का मैप है केवल, इसमें मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय जितने भी आठ जो पूर्वोत्तर भारत के राज्य हैं वो सब हैं। देखिए ये सिक्किम है, ये अरुणाचल प्रदेश है, ये अरुणाचल प्रदेश है, इसके अलावा ये है नागालैंड, मणिपुर और ये है मिजोरम, ठीक, ये है मिजोरम और ये है त्रिपुरा, मेघालय और यहाँ पर असम, ठीक है। ये सात हैं और ये सातों के मुख्यमंत्री यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो आपको जाननी चाहिए। इसके अलावा एक चीज़ और, बसवराज बोम्मई की हम बात कर ही रहे हैं तो बसवराज बोम्मई के नाम सुन के एक नाम हमें याद आता है, एस आर बोम्मई। क्या नाम है? एस आर बोम्मई, ठीक, एस आर बोम्मई ये भी कर्नाटक के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और एस आर बोम्मई केस एक हुआ था, एस आर बोम्मई केस उन्नीस सौ चौरानवे में। इस केस में क्या हुआ देखिए मैं आपको बताऊं, इस केस में पंथ निरपेक्षता यानी सेकुलरिज्म, पंथ निरपेक्षता को संविधान का आधारभूत ढांचा घोषित किया गया था, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो आपसे पूछा जाए संविधान का आधारभूत ढांचा कौन से केस में अस्तित्व, आधारभूत ढांचा पंथ निरपेक्षता को कौन से केस में घोषित किया गया, आप कहेंगे एस आर बोम्मई केस में। लेकिन आधारभूत ढांचे का सिद्धांत कब आया, तो आप कहेंगे केशवानंद भारती केस में। कौन सा केस? केशवानंद भारती केस उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आएगी और जितनी भी इंपॉर्टेंट हमने यहाँ पर कवर की हैं चीज़ें, ये सब एग्जाम में आपसे पूछी जाएंगी। चलिए, थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।